Hey guys, welcome back with another video. So this is the complete video series, उसका है ये एपिसोड नंबर टू। तो आज हम जिस टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं, आपने टाइटल तो रीड कर ही लिया होगा। तो आज का टॉपिक ये है कि the best workout plan in the whole world. अगर आपको ऐसा लग रहा है कि हम push pull legs की बात करेंगे या फिर डबल मसल वर्कआउट की बात करेंगे या फिर bro split आपका जो बॉडी बिल्डिंग स्टाइल होता है या फिर अपर लोअर या फिर आर्नोल्ड स्प्लिट या फिर वॉट एवर जो भी एक workout plan होता है, तो आप बिल्कुल गलत हो। चलो हम डिस्कस करते हैं इस टॉपिक पे प्रॉपरली। तो इस वीडियो को एंड तक देखो, प्रॉपरली सही तरीके से आपको सब चीजें बताऊंगा। और मैं जिस workout plan के बारे में आपको बताने वाला हूँ, मैं आपको चैलेंज करता हूँ कि आप मुझे गलत साबित करके दिखाओ कि हाँ मैंने ये जो workout plan चूज किया ये गलत है। तो जिस workout plan के बारे में हम बात करने वाले हैं विच इज कॉल्ड consistency. आपको लगता होगा कि push pull legs सबसे बेस्ट है, आपको लगता होगा डबल मसल बेस्ट है, bro split बेस्ट है, आर्नोल्ड स्प्लिट, वॉट एवर जो भी workout plan होते हैं, बट सबसे बेस्ट वर्कआउट होता है consistency. अगर आपके अंदर consistency है तो आप फिर कोई भी वर्कआउट फॉलो करो, push pull legs करो या फिर आप bro split फॉलो करो, बॉडी बिल्डिंग स्टाइल, आपको रिजल्ट मिलेगी। तो सबसे best workout plan आपका consistency. सबसे पहले एक चीज को समझो कि consistency क्यों मैटर करती है जिम में। अगर आप प्रॉपरली consistency से वर्कआउट कर रहे हो तो इसके बहुत सारे बेनिफिट हैं, अभी इसके बारे में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले आप प्रॉपरली मसल बिल्डिंग कर सकते हो, आप मसल को सेव कर सकते हो, आपकी प्रॉपरली स्ट्रेंथ बढ़ सकती है, आपका एंड्योरेंस बढ़ सकता है, आपकी पावर, एजिलिटी, जो भी आप वर्कआउट की एक्टिविटी करते हो आपको उसमें हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलेंगे अगर आप consistent हो तो। फॉर एग्जाम्पल आप push pull legs फॉलो कर रहे हो, ठीक है, थ्री डे का स्प्लिट होता है और वीक में आपको complete छह दिन का वर्कआउट करना पड़ता है, राइट। एक दिन मिस कर दिया, फॉर एग्जाम्पल आपका एक पुश मिस हो गया, तो फिर आप क्या करोगे, वही ना, तो workout plan पूरा बिगड़ जाता है। तो इसलिए हमेशा consistency मेंटेन करना सीखो। Consistency आपको बहुत कुछ सिखाएंगी लाइफ में, फिर चाहे आप वर्कआउट कर रहे हो या कोई भी एक्टिविटी कर रहे हो, वॉट एवर, वर्कआउट आपके लाइफ का पार्ट रहना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल आप ब्रश करते हो, आप ब्रेकफास्ट लेते हो, आप लंच लेते हो, आप ऑफिस जाते हो, आप काम करते हो, आप दुकान पे काम करते हो, वॉट एवर जो भी करते हो, तो वैसे ही आपको वर्कआउट भी करना है। आपकी डेली एक्टिविटी में एक ऐसा टाइम जोन रखो, आपको मॉर्निंग में टाइम मिल रहा है मॉर्निंग में करो, इवनिंग में करो, नाइट में करो, वॉट एवर, लेकिन वर्कआउट करना इज इंपॉर्टेंट। वर्कआउट के बहुत सारे बेनिफिट है, हम इस टॉपिक पे बाद में डिस्कस करेंगे, लेकिन आज हम बात करने वाले हैं कि consistency के बारे में। अगर आप प्रॉपरली consistency से सब चीजें मेंटेन कर रहे हो तो आपको बहुत जल्दी रिजल्ट मिलेंगे। और आप लोग बोलते हो कि यार मोटिवेशन नहीं आ रहा, मोटिवेशन नहीं आ रहा, कैसे आएगा? आप प्रॉपरली consistent नहीं हो, आप प्रॉपरली वर्कआउट नहीं कर रहे हो। फॉर एग्जाम्पल आप वेकेशन पे गए हो दस पंद्रह दिन के लिए, ठीक है, जब आप वेकेशन से वापस आते हो तो आपका काम है बैक टू नॉर्मल। आप जो वर्कआउट करते हो प्रॉपरली, सब चीजें मेंटेन करते हो, डाइट वाइट सबको आप सबको मैनेज करना ही पड़ेगा, आपको बैक टू नॉर्मल लाइफ पे आना ही पड़ेगा। अगर आप consistent रहोगे प्रॉपरली तो आपको रिजल्ट सही मिलेंगे, आपको रिजल्ट सही मिलेंगे तो अपने आप मोटिवेशन आपके पास चल के आएगा। जो आप ये बोलते हैं ना कि मोटिवेशन नहीं है, मोटिवेशन नहीं है, कैसे रहेगा मोटिवेशन? आप लोग consistent नहीं हो वर्कआउट को लेके। आप जब consistent रहोगे तभी आपको समझेगा कि मोटिवेशन क्या होता है। एक्चुअली रियल मोटिवेशन होता है आपका consistency. Consistency से आपको मोटिवेशन मिलता है। लोग बोलते हैं मोटिवेशन नहीं है, बट इट्स रॉन्ग. मोटिवेशन से ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है consistency, क्योंकि consistency से ही आपको मोटिवेशन आएगा। क्योंकि देखो कोई भी चीज की आदत तब लगती है जब हमको मिलते हैं रिजल्ट, जब आपको मिलता है output. Let's take an example, अगर आप कोई भी एक बिजनेस में इन्वेस्ट कर रहे हो, ठीक है, तो आप इन्वेस्ट क्यों कर रहे हो? क्योंकि आपको उससे मिल रहे हैं रिटर्न्स।
आपको जब रिटर्न्स मिलेंगे तो आप तभी बिजनेस को बढ़ाओगे ना। तो सेम वैसे ही होता है आपका वर्कआउट में। आप जब प्रॉपरली consistency से वर्कआउट कर रहे हो, सब चीज़ें मेंटेन कर रहे हो, तो आपको उससे रिजल्ट मिलेंगे। आपको जब रिजल्ट मिलेंगे तभी लाइफ में मोटिवेशन आएगा। जो एक मन की इच्छा होती है ना, वो आपको आएंगे सिर्फ आपके consistency से। इसलिए consistency बहुत मैटर करती है गाइस। अभी आप लोग बोलेंगे भाई क्या आपने लगाया consistency consistency, आप बोल रहे हो consistent रहो, लेकिन रहना कैसे ये तो पता ही नहीं। अरे भाई रुको जरा, सब्र करो, सब बताऊंगा step by step, don't worry. अभी तक तो ये ट्रेलर था, अब देखो आप पिक्चर, यहाँ से होता है रियल वीडियो स्टार्ट। अब मैं जो आपको बताने जा रहा हूँ, प्लीज इस वीडियो को ध्यान से सुनना। सबसे पहला एंड इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है इसमें, सेट क्लियर गोल। आपका गोल अगर मसल बिल्डिंग है तो आप मसल बिल्डिंग करो, आपका गोल पावर लिफ्टिंग है पावर लिफ्टिंग करो। आपको जो डायरेक्शन में जाना है आपको हमेशा वही डायरेक्शन में जाना है। मैं आपको एक छोटा सा एग्जाम्पल देता हूँ। आपका काम अगर बॉडी बिल्डिंग है तो पावर लिफ्टिंग लाइन में मत जाओ। बहुत से लोग क्या करते हैं, ईगो लिफ्टिंग करते हैं जिम में और फिर वही सोरनेस लेके बैठ जाते हैं। मैं इसलिए कहता हूँ कि आपका जो भी गोल है उसको क्लियर रखो। वेट लॉस तो वेट लॉस, weight gain तो weight gain, consistency ऐसे मेंटेन होती है गाइस। इसमें सेकंड पॉइंट आता है आपका क्रिएट ए शेड्यूल। आपका जो डेली एक्टिविटी का शेड्यूल है उसमें कौन से टाइम पे आपको वर्कआउट करना है ये आप पे डिपेंड करता है। मैं आपको बोलूंगा मॉर्निंग में करो, आपका मॉर्निंग शिफ्ट है तो आप कैसे मैनेज करोगे, राइट। आपके पास जो भी टाइम स्लॉट अवेलेबल है, time slot mean morning, afternoon, evening, night, आपको जो टाइम फिक्स लगता है वो टाइम फिक्स रखो। फॉर एग्जाम्पल अगर आपका आज का वर्कआउट सेशन नहीं हो पाएगा, इट्स ओके, नो प्रॉब्लम। आप घर पे पुशअप करो, पुलअप करो, सिटअप्स करो, मोर देन इनफ आपके लिए। आपके पास मल्टीपल ऑप्शन है, लेकिन एक ऑप्शन कभी मत चूज करना जिसका नाम है एक्सक्यूज। इसमें आपका थर्ड पॉइंट आता है स्टार्ट स्मॉल। फॉर एग्जाम्पल आपके पास टाइम नहीं है, इट्स ओके, पंद्रह मिनट करो, बीस मिनट करो, तीस मिनट करो, चलेगा, लेकिन स्किप मत करो। कोई भी एक्टिविटी को आपको एक शेड्यूल में फिक्स करने के लिए टाइम लगता है। आप स्टार्टिंग में पहले पंद्रह मिनट करो, बीस मिनट करो, बीस मिनट से तीस मिनट करो, तीस मिनट से चालीस मिनट करो, ऐसे धीरे धीरे करके आप स्टेप बाय स्टेप ऊपर जाओ। तो इसलिए मैंने कहा कि स्टार्ट स्मॉल। इसमें आपका फोर्थ पॉइंट आता है फाइंड ए वर्कआउट पार्टनर। अगर आपके पास एक पार्टनर है तो आपको एक बूस्ट मिलता है बैक साइड से, तो आपको मोटिवेट करेगा, आपको हेल्प करेगा सब चीजों में, आपका फॉर्म टेक्निक में, तो आपको एक बैक सपोर्ट मिलता है, आपको बेटर फील होता है। इसमें आपका आता है फिफ्थ पॉइंट जो कि है वेराइटी। वेराइटी से मेरा मतलब ये है कि फॉर एग्जाम्पल आप एक मंथ से push pull leg फॉलो कर रहे हो, आपको थोड़ा सा बोरिंग लग रहा है, इट्स ओके, उसमें नए नए एक्सरसाइज ऐड करो, उसमें नए सेट ऐड करो, नए वेरिएशन ऐड करो, जो आपको हेल्प करते हैं साइकोलॉजिकली कि हाँ यार आज मैंने कुछ नया किया। अगर मैं आपसे कहूँ कि अगर आपको डेली दाल चावल खाना है, दाल चावल के अलावा आपको और कुछ नहीं खाना है, तो क्या आप खा पाओगे? नहीं ना। तो same thing goes with workout. अगर आप सेम वर्कआउट फॉलो कर करके अगर आप बोर फील कर रहे हो, लाइक आपको बोरिंग लग रहा है, इट्स ओके, वर्कआउट को थोड़ा चेंज करो, बट ऐसा आपको हर बार चेंज नहीं करना है। जब आपको बोर फील हो रहा है आप तब चेंज करो, दैट्स इट। इसमें आपका सिक्स पॉइंट आता है जो कि है ट्रैक योर प्रोग्रेस। आपकी प्रोग्रेस को हमेशा ट्रैक करो। फॉर एग्जाम्पल अगर आप weight gain करना चाह रहे हो, आपने स्टार्ट किया फिफ्टी केजी से, ठीक है, आपने देखा दो महीने बाद मेरा वेट हो गया सिक्सटी केजी, फिर फिर देखा मेरा वेट सेवेंटी हो गया, तो ऐसे आपको समझेगा कि हाँ यार मेरी प्रोग्रेस हो रही है। तो आपको आपकी प्रोग्रेस अगर दिखेंगी तो मोटिवेशन आपके पास चल के आएगा। इसलिए हमेशा अपनी प्रोग्रेस को ट्रैक करो। आप फोटो से ट्रैक करो, आप वीडियो से ट्रैक करो, आप इंचेस से ट्रैक करो, ये आप पे डिपेंड करता है। अभी आपके मेंटल सेटिस्फैक्शन के लिए आपको ट्रैक करना ही पड़ेगा। इसमें आपका सेवन पॉइंट आता है जो कि सेलिब्रेट माइलस्टोन।
फॉर एग्जाम्पल आपने एक गोल सेट किया कि हाँ मेरे पास छः महीने हैं, छः महीने में मुझे पंद्रह किलो वेट लॉस करना है। तो अगर आपने वो वेट लॉस कर लिया, हमेशा अपने आप को रिवॉर्ड दो। फिर आप छोटी सी पेस्ट्री खा लो या फिर पीस ऑफ केक ले लो, आपके दोस्तों के साथ में एंजॉय करो, नॉर्मल सा एक स्मॉल चीट मील ले लो, कहीं थोड़ी सी पार्टी वगैरह कर लो, नॉर्मल सा एक डेजर्ट खा लो, डू समथिंग गुड जो आपको पसंद है। बट हमेशा इस चीज़ का ध्यान रखना कि ज़रूरत से ज़्यादा नहीं, हर चीज़ की एक लिमिट होती है। इसमें आपका एट पॉइंट आता है रिकवरी। आपके रिकवरी को प्रायोरिटी दो। क्यों? चलो समझाता हूँ। फॉर एग्जाम्पल आप push pull leg series follow कर रहे हो, ठीक है, तो पुश वर्कआउट आपका एक तो मंडे को आएगा या तो फिर थर्सडे को आएगा। तो आपने मंडे को ट्रेन किया चेस्ट, आपको करने थे तीन वेरिएशन, आपने कर लिया पांच वेरिएशन। तो इससे क्या होगा, आप आपका जब नेक्स्ट डे थर्सडे को आपका पुश वर्कआउट आएगा ना, तो उसमें आपका चेस्ट रहेगा सोरनेस। फिर आप यही सोचोगे कि चल छोड़ यार, आज मेरा मसल पेन हो रहा है तो मैं जिम नहीं जाता हूँ। आपकी रिकवरी को प्रायोरिटी दो, जरूरत से ज़्यादा ट्रेन मत करो। आपको तरह तरह के छह सात वेरिएशन मारने की जरूरत नहीं है, तीन से चार एक्सरसाइज करो, आपके लिए मोर देन इनफ है। इसमें आपका नाइन पॉइंट आता है फ्लेक्सिबल। फ्लेक्सिबल से मेरा मतलब ये है कि आप एक फ्लेक्सिबल डाइट फॉलो करो जिससे लाइक आपको सेटिस्फैक्शन फील हो। कोई अगर आपको बोल रहा है कि शुगर नहीं खा सकते, ये नहीं खा सकते, वो नहीं खा सकते, आप सब खा सकते हो, लेकिन आपकी जो भी बॉडी की रिक्वायरमेंट है उससे ज़्यादा मत खाओ। इसमें आपका टेन पॉइंट आता है पॉजिटिव माइंडसेट। पॉजिटिव माइंडसेट से मेरा मतलब ये है कि आपको प्रॉपरली सब चीज़ें मैनेज करना है, आपको अपने आप को चैलेंज करना है कि हाँ मुझे ये करना है, सिक्स मंथ्स में करना है, कैसे भी करके करना है, प्रॉपरली प्रोग्रेसिव ओवरलोड करके करना है, आज मुझे पीआर मारना है, वॉट एवर। अपने आप को चैलेंज करो और इस माइंडसेट से चैलेंज करो कि हाँ मैं कर सकता हूँ। इसमें आपका इलेवन पॉइंट है प्रोफेशनल गाइडेंस। अगर आपके पास प्रॉपरली नॉलेज नहीं है तो आप किसी को हायर करो। फॉर एग्जाम्पल आपको प्रोग्रेस नहीं मिल रही है तो ऐसे टाइम पे आप एक कोच को हायर करो जो आपको गाइड करे, जो आपको समझाए फॉर्म, टेक्निक, वो आपको प्रॉपरली workout plan करके देगा। अगर आपके पास नॉलेज नहीं है देन हायर कोच। इसमें आपका नेक्स्ट पॉइंट आता है यूज टेक्नोलॉजी। फॉर एग्जाम्पल अगर आपके पास एक कोच हायर करने के लिए पैसे नहीं है तो आप क्या करोगे? आप टेक्नोलॉजी का यूज करो। आपके पास स्मार्टफोन है, हर एक बंदे के पास स्मार्टफोन है। आपको सोशल मीडिया पे बहुत सारे ऐसे चैनल्स, बहुत सारे ऐसे अकाउंट मिल जाएंगे जो आपको प्रॉपरली फ्री में गाइडेंस देंगे। जैसे आप मेरा चैनल देख लो, मैं आपको फ्री में सब चीज़ें बता रहा हूँ। तो ऐसे लोगों के आप प्रोफाइल पे जाओ, उनको फॉलो करो, उनके चैनल को सब्सक्राइब करो। डाइट के बारे में, वर्कआउट के बारे में, रिकवरी के बारे में, workout plan के बारे में प्रॉपरली सब चीज़ों को समझो। जैसे बहुत से गरीब लोग होते हैं ना, जिनके पास ट्यूशन ज्वाइन करने के पैसे नहीं होते, तो वो लोग क्या करते हैं, वो लोग करते हैं सेल्फ स्टडी। तो आपको भी करना है सेल्फ स्टडी अगर आपके पास एक कोच हायर करने के लिए पैसे नहीं है तो। अब इसमें आपका नेक्स्ट पॉइंट आता है मेक इट एंजॉयबल। इससे मेरा मतलब ये है कि फॉर एग्जाम्पल आपको अगर आज बोरिंग लग रहा है, वर्कआउट करने की इच्छा नहीं हो रही है, तो आप फंक्शनल ट्रेनिंग कर सकते हो। आप कोई भी ऐसी एक्टिविटी करो जो आपको पसंद हो। बहुत सारी चीजें गाइस आपको सिर्फ प्रॉपरली मैनेज करते आना चाहिए। तो ये कुछ ऐसे तरीके थे जिससे आपको समझेगा कि consistency कैसे मेंटेन की जाती है। मैंने मेरा पूरा ट्राई किया आपको समझाने का। आई होप आपको सब चीजें समझ गई होगी। अगर आपको कुछ ना समझा तो प्लीज आप कमेंट करिए, आप मुझे Instagram पे डीएम कर सकते हो, आप मुझे Facebook पे डीएम कर सकते हो, मैं आपको रिप्लाई करूंगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज लाइक करो। अगर आपको बहुत ज्यादा पसंद आया तो आप इस वीडियो को अपने दोस्त के साथ में शेयर करो जिसको इन सब नॉलेज की नीड हो। इससे उसको भी फायदा हो जाएगा और हम भी मैक्सिमम लोगों तक के पहुंच पाएंगे। अभी हम मिलेंगे एपिसोड नंबर थ्री में। तो till then bye, take care, stay fit, stay healthy, thanks for watching.